हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त aijazshah। फ्रेंड्स, Crypto वर्ल्ड में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं जिनके बारे में हमें बिल्कुल मतलब मालूम ही नहीं होता और उसकी वजह से हमारे जो वॉलेट के अंदर पड़े हुए टोकन हैं उनके प्राइसेस डाउन चले जाते हैं। हम ये समझते हैं कि ठीक है, ये करेक्शन है, ये है, वो है, लेकिन वो न्यूज़ की वजह से हो रहा होता है, मतलब उनके साथ कुछ बुरा हुआ होता है या उनकी अगेंस्ट या उनके मुकाबले में जो प्लेटफॉर्म चल रहे होते हैं वो ज़्यादा ग्रो कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से उनके प्राइजेस जो है वो डाउन चले जाते हैं। लेकिन हम लाइल्म रहते हैं, हमें कुछ पता ही नहीं होता, तो हम मतलब एक अच्छा मिलता हुआ प्रॉफिट जो है वो भी गंवा देते हैं, या ये है कि इवन हम अपनी इन्वेस्टमेंट जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए फिर खो देते हैं या स्टक कर बैठते हैं। रिसेंटली एक डेवलपमेंट हुई है जिसके बारे में यहाँ पर आपको बताना बहुत ज़रूरी मैं समझता हूँ। तो यहाँ पर आप देख लें, Uniswap holders response ditching Ethereum for BNB chain to deploy version 3 protocol. ये एक न्यूज है। अब इस न्यूज का असर आपके वॉलेट पर आ सकता है अगर आपके पास uniswap पड़ा हुआ है, pancakeswap पड़ा है, या फिर आप ये समझ लें कि Binance की चेन के कुछ और टोकन भी आपके पास इस तरह से पड़े हुए हैं, तो उसका असर मेरा ख्याल है कि आपके वॉलेट्स पर पड़ सकता है, आपके पोर्टफोलियो पर पड़ सकता है, मतलब डॉलर्स पर पड़ सकता है। ठीक है, न्यूज एक्चुअली क्या है आपके साथ में शेयर करता हूं, लेकिन उससे पहले आप थोड़ा ये देख लें कि pancakeswap का जो टोकन है ये इसने अच्छा खासा डिप मारा है। इस डिप के अंदर ये अच्छा खासा प्राइस इसका डाउन गया। ठीक है, 50 डॉलर से जाकर तकरीबन ये 3 डॉलर तक इसका प्राइस नीचे गया है। मेरी भी इसमें इन्वेस्टमेंट है, मैं भी फंसा हुआ हूं। मैंने तकरीबन ये 19, 20, 18, 20 इतने डॉलर्स पर बाय किए हुए हैं, कुछ मैंने 10 डॉलर पर बाय किए हुए हैं। लेकिन पिछले 24 आवर के अंदर इसने अच्छा पंप किया है, 4.77% इसका प्राइस जो है वो ऊपर गया है। इसके मुकाबले में जो टोकन आता है, मतलब एक तरह से मतलब मुकाबला वैसे है तो नहीं, लेकिन कह सकते हैं कि उसका नाम है uniswap। Uniswap का 6.69 डॉलर तक इस वक्त इसका जो प्राइस है वो चल रहा है। वैसे ये है कि uniswap को आप ले लें या pancakeswap को, दोनों डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस के टोकन है। एक मतलब जो uniswap है वो इथेरियम के टोकन्स को सपोर्ट करती है, मतलब जितने भी इथेरियम के टोकन्स आते हैं इथेरियम की ब्लॉकचेन पर वो uniswap पर लॉन्च होते हैं, वहां पर उनकी trading जो है वो एक डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज के तौर पर होती है। जबकि Binance पर, Binance BSC पर, BSC पर जितने भी टोकन आते हैं वो pancakeswap का जो प्लेटफॉर्म है, जिसको हम pancakeswap कहते हैं, ये cake का प्लेटफॉर्म है, वहां पर आते हैं तो वहां पर cake जो है वो यूटिलाइज होता है, उसकी बर्निंग होती है। इस वजह से दोनों मतलब नेटिव टोकन बन जाते हैं अपनी अपनी चेन्स के। अब इथेरियम ज्यादा स्ट्रांग माना जाता है क्योंकि उसकी जो सिक्योरिटी है वो इतनी है कि मतलब लोग उसको ज्यादा यूज करते हैं, यूजर जो है वो uniswap के बहुत ज्यादा है। लेकिन एक चीज जो है वो एज देती है pancakeswap को, वो ये है कि pancakeswap पर ज्यादा टोकन आते हैं इस वजह से क्योंकि BSC पर टोकन बनाए ज्यादा जाते हैं। अब वो क्यों ज्यादा बनाए जाते हैं? इसलिए क्योंकि बीएनबी की जो चेन है बीएससी, उस पर टोकन बनाना मतलब कंपेरेटिवली थोड़ा सस्ता पड़ता है। तो बहुत सारे ऐसे न्यू डेवलपर्स जो हैं वो बीएनबी की चेन को सपोर्ट करते हैं, वहां पर जाकर अपना टोकन लॉन्च करते हैं। उसका रीजन ये है कि pancakeswap पर आप फॉर एग्जांपल जा, जाते हैं, जाकर ट्रेड करते हैं, कोई टोकन बाय करते हैं तो आपको फीस कम भरनी पड़ जाती है। इसलिए जो न्यू यूजर्स होते हैं या वो यूजर्स या इन्वेस्टर्स जिनके पास इन्वेस्टमेंट के लिए ज्यादा पैसे नहीं होते तो वो uniswap पर जाते ही नहीं है। वो क्या करते हैं कि pancakeswap तक ही रहते हैं। अब यही वजह है कि uniswap ने ये जो प्रपोजल दिया है, ऑलरेडी मैं आपको एक चीज बता दूं कि uniswap दोस्तों पॉलीगॉन की जो चेन है उसको भी सपोर्ट कर रहा है, इथेरियम को भी सपोर्ट कर रहा है। अब इन्होंने ये यहाँ पर डिसीजन लिया है जो कि मतलब इसके जो होल्डर्स हैं उसका 80% जो है उन्होंने वोट दिया है कि हम यहाँ पर Binance की जो चेन है बीएससी इसको भी सपोर्ट करें, मतलब इस पर भी टोकन जो है वो यहाँ पर स्वैप वगैरह हो सके। अब एक रूमर जो है वो मार्केट के अंदर है, मैं भी बड़े वक्त तक ये चीज समझता था कि pancakeswap जो है वो एक्चुअली Binance का है, मतलब Binance के सीईओ ने बनाया हुआ है ऐसा कुछ है, लेकिन हकीकत में आपको बताऊं ऐसी कोई भी बात नहीं है। ये प्लेटफॉर्म एक अनोनिमस मतलब आदमी था, कोई ग्रुप था जिसने बनाया था और इसको जो है वो सपोर्ट जो उन्होंने ली वो ली बीएससी से, तो वहां से ये मतलब चलता रहता है। डायरेक्टली Binance का इसके साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है, जैसे डायरेक्टली इथेरियम का, विटालिक बटन का uniswap के साथ कोई भी ताल्लुक नहीं है। ये चीज भी मतलब आपके लिए जो वो नॉलेज में आपको देना बहुत जरूरी था। अच्छा, 20% लोगों ने इसके अगेंस्ट वोट किया है। ये सारा ऐसा क्यों कर रहे हैं आप देख सकते हैं। We believe this is the right moment for Uniswap to deploy on BNB proof of stake chain for many reasons, one of them is licence expiration. अब लाइसेंस एक्सपायरेशन जो है ये भी मतलब इसमें एक रीजंस है। वहां पर थोड़ा इथेरियम में ये सारी चीजें जो है वो चलती रहती हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, मतलब ये उसका सिक्योरिटी का एक सिस्टम है और इसी की वजह से इथेरियम पर ज्यादा ट्रस्ट भी किया जाता है। एक चीज और भी यहाँ पर आपकी नॉलेज में दोस्तों आपको दे दूं कि ज्यादातर जो मतलब स्कैम टोकन्स आते हैं वो भी बीएनबी पर ही आते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो टोकन बनाते हैं और pancakeswap पर छोड़ देते हैं या फिर कुछ एक्सचेंजेस पर उन्होंने लॉन्च किए और फिर भाग गए बाद में। मतलब ऐसा हो, मतलब हुआ है, मेरे साथ भी हुआ है, आपके साथ भी हुआ है। जाहिर सी बात है हमने इस तरह से अपने पैसे गंवाए हैं। लेकिन सवाल ये बनता है कि pancakeswap मतलब जो कि ज्यादा अच्छी प्रोग्रेस नहीं रखता जितनी uniswap नॉर्मली रखता है, मतलब एक नाम के हिसाब से कह लें कि क्रिप्टो वर्ल्ड के अंदर uniswap ज्यादा यूज होता है, इसलिए क्योंकि उसको ज्यादा सिक्योर समझा जाता है। तो अगर बीएससी की चेन को भी uniswap सपोर्ट करने लग जाता है, Uniswap itself as a swap, ठीक है, एज अ डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज, तो वो भी अगर इस तरह से सपोर्ट करने लगता है तो फिर cake का प्राइस जो कि नेटिव टोकन है pancakeswap का, इसका बढ़ेगा या कम होगा? आप क्या समझते हैं नीचे कमेंट में मुझे बताइएगा। मेरा अपना ख्याल क्या है मैं भी यहां पर चलो बता देता हूं।
मेरा ख्याल यह है कि cake की प्राइस को कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब ये ना कम होगा ना जो है वो इसका प्राइस इस वजह से बढ़ेगा। ठीक है, मेरा ख्याल है कि शुरू में पंप कर सकता है इस वजह से, क्योंकि लोग समझते हैं कि pancakeswap जो है वो बी Binance का है, बीएससी चेन का है, तो बीएससी चेन को अब इथेरियम भी सपोर्ट कर रहा है, तो बीएनबी की प्राइस में भी सपोर्ट मिल सकती है और यहाँ पर pancakeswap को भी सपोर्ट मिल सकती है। लेकिन लॉन्ग टर्म में ये चीज़ यहाँ पर करेक्शन करेगी और फिर बैलेंस के साथ ही चलता रहेगा। एक्चुअली pancakeswap के लिए जो चीज़ है वो ये है कि इसके अंदर इन्वेस्टमेंट्स कितनी आती हैं। मेरा अगेन यही ख्याल है कि लोग आज भी ज़्यादा यूज़ जो है वो pancakeswap को, आम जो लोग हैं, न्यू कमर्स जो है, न्यू जो आएंगे Crypto वर्ल्ड के अंदर, वो pancakeswap को ही प्रेफर करेंगे यूज़ करना। इस वजह से cake की प्राइस में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं आना, लेकिन पॉसिबिलिटी यहाँ पर दोस्तों ज़रूर मौजूद है। इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके वॉलेट्स के अंदर pancakeswap का टोकन cake पड़ा हुआ है या फिर uniswap पड़ा हुआ है, तो दोनों पर आपने नज़र रखनी है, ताकि अगर ऐसा कोई फोमो या फियर क्रिएट होता है दोनों में से किसी भी coin के लिए, तो आप अपने वॉलेट्स में से जितने भी सेल कर पाएँ उतने कर दीजिएगा, क्योंकि आपके जो लॉसेज है वो ज़्यादा ना बढ़ जाएं। I hope दोस्तों वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।